नमस्कार दोस्तों मैं बंटी बाई बंटी बाई चैनल से आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत करता हूँ आज हम है छापर में रतंगड रोड येतासर बस्टेंड के पास पूसा राम जी गोदारा के कारेले में और हमारे बीच है पूसा राम जी के कारे करता, जो कारे लेके अंदर मीटिंग कर रहे हैं, हमारे सामने है सोपाला राम जी, सोपाला राम जी आप हमारे दर्सकों को बताईए, कल च्छापर में पूसा राम जी गोजारा की दो नुकर सबाएं हुई थी, उसका क्या फरक नुक्र सबाय होई, पहले सबा थी वाड नमर एक में, दूसरी थी वाड नमर 11 में, और तीस रिथी वाड नमर 15 सोड़ा में, हाती खेज़रा के पास, तिनो ही मिटिंगों में, तिनो ही आम सबाओं में, जो छपरवास्यों का जन सहलाब था, वो इस परकार उमड़ा, कि जो ह हमारी प्रतिदिन थे वो समझ गए कि हमें बहुत ज़्यादा प्रियास करना पड़ेगा असल में हमारे जो वोटर हैं वो सब पार्टियों से समंधित हैं हमारा जो प्रत्याशी है वो कॉंग्रेस का हकदार था कॉंग्रेस ने उन्हें पिकर नहीं दिया इस बात की जलन हमारे सभी कार्य करता हो रही और सब कार्य करता हमारे प्रत्याशी को मैदान में उतारने के लिए मजबूर हो गए हलांकि हमारा प्रत्याशी पार्टी की व्रिद नहीं जाना चाहता था लेकिन कार्य करता नहीं चा कार्य करता उस नीता को छोर कर गये कार्य करता किसी दूशने नीता साथ काम करने में खुश नहीं थे उसी समय क्या हुआ beginning the gp3 जो नेता थे वही बदल दिये गए तो बीजेपी के कि अबत कर दो यह कि दिल में हैं हर वोटर के दिल में हैं टो सभी पार्टियों के लोग निड़ेले प्रत्याशी स्रीमान कुष्यरामजी का समर्थन कर रहे हैं और ये ठीड हुआ कि उस कर किकुर के बेद नंसीन जबसे । ऐसा आपार जन समर्थन मिला और आज पूरे दिन भर गाओं में चर्चा रही कि इस परकार की बैठक या आम सभा या नुकर सभा किसी भी प्रत्यासी ना आज तक आयुजित नहीं की और अब तो लग रहा है कि कोई प्रत्यासी पुशा राम जी के टकर में छापर में नहीं ह निश्यत ही सब को क्रोस करके चपर के अधिकतर मत लाता पुशा राम जी के साथ हैं ऐसा हमें लग रहा है एक सबाला राम जी आप हमारे देस्कों को बताईए आप बताइंगे कि आपके आगे का प्रोग्राम क्या क्या है आगेगा प्रोग्राम कल का हमारा दिन में संपर की कारिय करताओंगा रहेगा शाम को समय दो नुक्र समय और हैं एक तो मस्चिद के पास बड़ी मस्चिद के पास और दूसरा वाड़ नमबर 19 में और पर्ष्णों पांस तारिक को रोड़ सो के रूप में हम स्रिमान पूसराम जी के साथ संपर्ण वोटरों से एक साथ मिलने का प्रियास करें बहुत बहुत धन्यवाज सुभाला राम जी आपने अपना अमुले समय हमारे चैनल को दिया अब हमारे बीच है च्छापर के दबंग नेता हंसरा जी कुलरी पूसराम जी को दारा के करमट कारे करता हंसरा जी कुलरी आप हमारे दोस्तों को कुछ कहना चाहेंगे हंसरा जी मैं सभी 36 कौम के लोगों को कहना चाहता हूँ कि हमारे एक ही लक्ष है बीजेपी को राना क्योंकि इस बीजेपी के राज में जिन किसानों के साथ है चाहिए वो दलित बरेगो चाहिए वो मौमदन बरेगो कुछ किसी की साथ हो सब के साथ अन्याई हुआ है एसा अन्याई हम सहन नहीं करेंगे 37 कौम यही चात्य है कि बीजेपी को अराएं बीजेपी जरूर अरेगी ये मेरा वादा है समसे बहुत बहुत धन्यवाद हैंसरा जी कल के रेली आपके छापर के अंदर जो नुकर सबाएं हुई थी उसमें भारी मातरा में जन्सुमा देखने को मिला था कुछ कहना चाहेंगे आप हैंसरा जी ज़रूर कहना चाहूंगा जो भी विवक्ष की पालतिया हैं उन्हों में खलबली मची हुई है कल से कि ये क्या हो गया क्योंकि उनकी आम सबाएं नुकर सबाएं कहीं भी ऐसी नहीं हुई क्योंकि उनके पास मैं खुद जाके मैंने देखा है या तो बीस आदमी है या ये है या तीस आदमी है बात कि मैंने रात को आपने भी दिखा है था बंटी भाई कि कैसा दन सलाबता जब शापर में पूसराम जी आये थे बंटी भाई बहुत बहुत धन्यवाद अंसरा जी आपने भी अपना अमुले समय हमारे चैनल को दिया